Hello students, मैं प्रयागराज मिश्रा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Target Semester पर। आज हम लखनऊ विश्वविद्यालय का जो पेपर सेकंड है हिस्ट्री का, उसको हम एनालाइज करेंगे। 2021 का जो पी वाई क्यू है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, उसको यहाँ पर एनालाइज करने वाले हैं, ठीक है। इसके पहले हमने एम आई एच का जो फर्स्ट पेपर है मेजर और माइनर के लिए, दोनों के लिए कंपलसरी था, जैसा कि आपको पहले बता चुका हूँ, उसका एनालाइज हम लोग पहले कर चुके हैं। तो आज बारी हम लोगों की सेकेंड पेपर की हिस्ट्री की, ठीक है। तो जैसा कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक है Middle Ages in Europe up to thirty years war, ठीक है। तो ये आप लोग देख लीजिएगा, आप लोगों ने जो पढ़ा होगा उसी पे बेस्ड होगा और ये आपका सेकंड पेपर का टॉपिक है। तो टाइम आपका तीन घंटे का होगा, मैक्सिमम मार्क्स आपके सेवेंटी फाइव होंगे। उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक नोट भी आपको मिल जाएगा जहाँ पे बताया गया है कि आपको कैसे क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करना है और कितने क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। पहला है answer any, any five questions, all questions carry equal marks. तो यहाँ पे पांच क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे, दस क्वेश्चंस आपको दिए होंगे जिनमें से सिर्फ आपको पांच क्वेश्चंस करने हैं और हर एक क्वेश्चन का आपको पंद्रह मार्क मिलेगा जो आप question paper, question answer sheet पे अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी में भी कि नहीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए और सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। दूसरी चीज़ कि पेपर आप लोग अगर इंग्लिश मीडियम से हैं तो इंग्लिश में अटेम्प्ट करेंगे, हिंदी मीडियम से हैं तो हिंदी में अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन जो क्वेश्चन पेपर है आपको बाइलिंगुअल मिलेगा, ठीक है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोगों का, write about the causes and consequences of the decline of the Roman civilization. Roman सभ्यता के पतन के कारणों तथा परिणामों के विषय में लिखिए। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आप लोगों का, what were the causes of geographical discoveries made by Europeans. यूरोपियों द्वारा किए गए भौगोलिक खोजों के क्या कारण थे। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, give an account of the geographical discoveries made by European countries. यूरोपीय देशों के द्वारा की गई भौगोलिक खोजों का विवरण दीजिए। ध्यान दीजिएगा, दूसरे और तीसरे क्वेश्चन में आप लोगों को बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि यूरोपीय द्वारा किए गए भौगोलिक खोजों के क्या कारण थे, ठीक है, यूरोपियों के द्वारा जो यूरोपीय आए थे। दूसरा है कि यूरोपीय देशों के द्वारा की गई जो भौगोलिक खोजें हैं उनका विवरण देना है आपको, ठीक है, उनको बताना है, लेकिन यहाँ पे रीजंस पूछ रहा है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और क्वेश्चन को बहुत ही बेहतरीन ढंग से आपको पढ़ेंगे तभी आप उसको उतने ही अच्छे ढंग से अटेम्प्ट कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है चौथा कि what do you understand by humanism, throw light on the Renaissance in Italy. मानववाद से आप क्या समझते हैं और इटली के पुनर्जागरण पर प्रकाश डालिए। अगला है कि enumerate the role of Martin Luther in reformation in Germany. Germany में धर्म सुधार आंदोलन में मार्टिन लूथर की भूमिका को रेखांकित कीजिए। छठा क्वेश्चन है कि write about the salient characteristics of the <clears throat> sorry counter reformation. प्रति धर्म सुधार आंदोलन के प्रमुख लक्षणों के विषय में लिखिए। एक चीज ध्यान रखनी है, क्वेश्चन को बहुत ही बेहतरीन ढंग से पढ़ना है। यहाँ पे प्रति धर्म सुधार आंदोलन की बात हो रही है, ठीक है। अगला है कि given an account of reformation in other European countries except Germany. Germany के अतिरिक्त अन्य यूरोपीय देशों में धर्म सुधार आंदोलन का विवरण दीजिए। अगला है कि describe the achievements of Charles fifth of Habsburg dynasty, ठीक है, हैब्सबर्ग वंश के चार्ल्स पंचम की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए, आठवां क्वेश्चन है। अगला है कि what were the causes and consequences of revolt of Netherlands, Netherlands Netherlands के विद्रोह के क्या कारण थे और क्या परिणाम थे इसके, ये आपको बताना है, नवा क्वेश्चन था। और आपका लास्ट और दसवां क्वेश्चन है discuss about the causes and consequences of the thirty year years war, तीस वर्षीय युद्ध के कारणों तथा परिणामों का की यहाँ पर विवेचना करनी है। तो क्वेश्चन पेपर आप लोग आई होप कि बहुत अच्छे से देखा होगा। आपको एक काम करना है, जब आप क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में आ जाए एग्जामिनेशन हॉल में, तो क्वेश्चन पेपर को बहुत ही बेहतरीन ढंग से पहले पढ़ लेना कि क्वेश्चन क्या कर रहा है। एक क्वेश्चन आपका घुमा फिरा के पूछ सकता है जो आप, और वही दूसरा क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में अटेम्प्ट भी हो सकता है बहुत ही सही लैंग्वेज में। तो हो सकता है कि एक ही क्वेश्चन पेपर में आपको दो क्वेश्चन मिल जाए, लेकिन उनके पूछने का तरीका अलग रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान ध्यान देनी है कि क्वेश्चन पेपर को बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ना है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह जो क्वेश्चन पेपर बाकी बचे हुए हैं उनका भी मैं एनालाइज ऐसी तरह कराता रहूँगा। हमारे साथ जुड़े रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा उन स्टूडेंट्स को जिनको इसकी नीड है। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।